Subscribe कीजिए the commerce tutor YouTube channel को और बेल आइकन को दबाइए हमारे चैनल से रिलेटेड अपडेट सबसे पहले पाने के लिए।
हेलो दोस्तों, मेरा नाम है आनंद और आप देख रहे हो the commerce tutor. आज मैं आप लोगों के लिए एक बहुत ही इंटरेस्टिंग सा टॉपिक लेके आया हूँ जो काफ़ी स्टूडेंट्स प्रॉब्लम फेस करते हैं उसके बारे में। और यहाँ पर मैं आपके साथ डिस्कस करूँगा कि theory subjects, जैसे कि फॉर एग्जांपल मैंने यहाँ पर बिजनेस स्टडीज़ ले रखा है, देखो ये बिजनेस स्टडीज़ है। theory subjects जो है ना उसको हम कैसे स्टडी करेंगे वो हमको यहाँ पर देखनी है। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं कि हमारे चैनल पे the commerce tutor पे बिजनेस स्टडीज़ क्लास 11 और 12 सीबीएसई सिलेबस का पूरा लेक्चर जो है हर चैप्टर का बिल्कुल स्ट्रक्चर्ड वे में कवर्ड है। तो अगर आपको इससे रिलेटेड, इस सब्जेक्ट से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम आ रही है तो आप रेफर कर सकते हो हमारे चैनल को, ठीक है। क्लास 11 और 12 के चैप्टर वाइज आपको सारे videos बिल्कुल फ्री में मिलेंगे वहाँ पर, ओके। तो देखो स्टूडेंट्स क्या प्रॉब्लम्स फेस करते हैं सबसे पहले उसको आ, समझना ज़रूरी है कि theory subjects में स्टूडेंट्स की प्रॉब्लम क्या आती है। तो सबसे कॉमन प्रॉब्लम तो है अंडरस्टैंडिंग की, कि कोई भी पेपर हो, चाहे थ्योरी हो या प्रैक्टिकल हो, कुछ ऐसे टॉपिक्स रह जाते हैं ना जो स्टूडेंट्स को समझ में नहीं आते हैं, ओके। हर बच्चा इतना आ, क्या कहते हैं, इतना ब्राइट तो होता नहीं है कि हर टॉपिक को टीचर एक बार में समझाए तो समझ जाए। तो समझना तो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आप किसी टॉपिक को समझोगे नहीं तो फिर काम कैसे चलेगा, काम तो नहीं चलेगा। तो इसकी क्या सोल्यूशन है वो हम आगे बात करेंगे। तो पहला प्रॉब्लम जो फेस होता है वो क्या है, अंडरस्टैंडिंग, कि टॉपिक जो है वो समझ में ही नहीं आया, ठीक है। उसके बाद की प्रॉब्लम क्या है, रिटेंशन, कि टॉपिक पढ़ लिया, समझ लिया, पर याद कैसे रखें। अरे भैया हमको ये तो थ्योरी है, इतना ज़्यादा टेक्स्ट रहता है इसमें, इतना ज़्यादा भरा हुआ रहता है लिखावट, हमको याद ही नहीं रहती, हम याद कैसे रखें। तो ये दूसरी प्रॉब्लम हो गई। और तीसरा प्रॉब्लम क्या हुआ, अगर याद है भी तो एग्जाम में जाके आंसर्स कैसे लिखे भाई। समझ लिया, आ, याद भी कर लिया, हमको याद भी है, भूले नहीं है, पूरा कॉन्सेप्ट अभी बोलोगे तो मुंह से पूरा बता देंगे, लेकिन एग्जाम में लिखने का स्किल जो है ना वो नहीं मिल पाता। तो तीन चीज़ें हैं, तीन प्रॉब्लम्स मेनली होती हैं और इन तीनों का पॉइंट टू पॉइंट डिस्कशन आज हम करेंगे और सब चीज़ का सोल्यूशन बताएंगे। और ये जो है ना, ये पॉइंट्स मैंने अपने लाइफ से उठाए हुए हैं, क्योंकि ये जो टिप्स एंड tricks मैं आपको बताऊंगा इसको मैंने अपने लाइफ में प्रैक्टिकली बहुत ज़्यादा यूज़ किया है और मुझे सक्सेस भी मिली है इससे, ठीक है, बहुत ज़्यादा लाभ मिला है। तो मेरे साथ देखते जाइए वीडियो को बिल्कुल एंड तक देखना। देखो अंडरस्टैंडिंग जो है, जो आपको समझ में नहीं आया, उसके लिए आपके पास एक ही ऑप्शन है, आप किसी टीचर की हेल्प ले सकते हो, ओके। आपको जो टॉपिक समझ में नहीं आया आप शर्माओ मत, फिर से अपने टीचर के पास जाओ, टीचर को जाकर बोलो कि मैडम या सर आपने मुझे ये चीज़ समझाई थी, नहीं समझ में आया, आप मुझे कृपया फिर से समझा दीजिए। तो टीचर आपको प्यार से अच्छे से दोबारा समझा देंगे, वो कभी भी आप पर बिगड़ेंगे नहीं।
ओके, तो टीचर के पास जाने से हिचकिचाना नहीं है, बिल्कुल उनको जाके बोलना है कि हमको समझ में नहीं आया, आप हमको फिर से समझा दो। ओके, अगर टीचर अवेलेबल नहीं है, लॉकडाउन का समय है, टीचर अवेलेबल नहीं भी हो सकता है या टीचर बहुत बिजी भी हो सकता है, तो आप क्या करो, अपने किसी दोस्त को पकड़ लो। अरे भाई दोस्त काम किस लिए आते हैं, मुसीबत के समय दोस्त ही तो काम आते हैं। तो कोई आपका अच्छा दोस्त है मान लो, जिसके साथ आपकी बॉन्डिंग बहुत अच्छी है और आपको पता है कि उसका ये टॉपिक जो है वो स्ट्रांग है, उसको चीज़ें समझ में आ गई है, तो एक बार उससे बात करो। अगर वो भी आपको नहीं मिल पा रहा है तो हम लोग तो हैं ही, यूट्यूब पे हमको आपको पढ़ाते हैं, और भी यूट्यूब पे आपको डिफरेंट टॉपिक्स के डिफरेंट लेक्चर्स मिल जाएंगे। जैसा कि बिजनेस स्टडीज़ के बारे में मैंने ऑलरेडी बोला कि मेरे चैनल पे आपको बिजनेस स्टडीज़ जो कि थ्योरी सब्जेक्ट है क्लास इलेवन ट्वेल्व का, और बच्चे उससे काफ़ी ज़्यादा डरते हैं क्योंकि उनको बहुत ज़्यादा टेक्निकल लगता है, बहुत ज़्यादा टफ लगता है। तो बिजनेस स्टडीज़ जो है उसके सारे लेक्चर्स मेरे चैनल पे कवर्ड है, ठीक है। आपको भी अगर प्रॉब्लम है तो आप जाके देख सकते हो। तो वैसा ही इंटरनेट भी एक सोर्स है जहां से आपको अंडरस्टैंडिंग जो है उसकी प्रॉब्लम को आप सॉल्व कर सकते हो। चीज़ों को अगर आपको समझ में नहीं आ रही है तो आप उनको समझ सकते हो, ठीक है। ये तो हो गई अंडरस्टैंडिंग की बात। अब जो सबसे इंपॉर्टेंट बात है, समझ तो लिया पर याद कैसे रखें। थ्योरी है सर, पढ़ते हैं समझ लेते हैं, पर कुछ दिन बाद भूल जाते हैं। तो याद रखने के तरीके मैं आपको बताऊंगा। सबसे पहला है कि आप अपने दिमाग में और अपने कॉपी में हर चैप्टर जो आप पढ़ते हो उसका एक ऐसा मैप बना लो, ठीक है। इसको बोलते हैं कॉन्सेप्ट मैप। ऐसा मैप अगर आप बना लोगे ना, उस चैप्टर में जितने भी टॉपिक्स है, देखो इस इमेज में अगर आप देख पा रहे हो, उस चैप्टर में जो भी टॉपिक्स होंगे वो सारा आप इस फॉर्मेट में एक बार लिख लो, ठीक है, अपने इमेज फॉर्मेट में, ग्राफिकल फॉर्मेट में, ताकि जब भी आप फ्यूचर में उस चैप्टर को पढ़ो तब ये फोटो आप देखो, ये मैप आप देखो और आपको सारी चीज़ें एक ग्लिम्स में दिख जाएं कि इस चैप्टर में क्या-क्या टॉपिक्स थी, ठीक है ना। ये हो गया पहला पॉइंट। उसके बाद दूसरा पॉइंट क्या है, आप निमोनिक्स बना सकते हो। निमोनिक्स क्या होता है, कभी-कभी कुछ हार्ड चीज़ें होती हैं जो याद रखना बहुत डिफिकल्ट होता है, तो उनको याद रखने के लिए ना हम कुछ सिंपल सा कोई एक निमोनिक बना लेते हैं और उसके हेल्प से हम उस हार्ड चीज़ को याद रखते हैं। जैसे कि फॉर एग्जांपल यहाँ पर जो इमेज मैंने दी है वहाँ पर देखो, यहाँ पर ये जो प्लैनेट्स के नाम है, ठीक है, Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus, Neptune, Pluto. Pluto तो अभी नहीं है, चलो यूरेनस नेपच्यून तक ही अ, अभी प्लैनेट्स हैं। इनके नाम याद रखने के लिए एक निमोनिक बनाया गया है, my very educated mother just served us noodles. इस सेंटेंस के हर वर्ड के पहला अक्षर को अगर आप ले लोगे तो उससे आपको सारे प्लैनेट्स के नाम याद हो जाएंगे। आपको पता ही होगा निमोनिक्स टेक्निक जो है बहुत कॉमन टेक्निक हम लोग यूज़ करते हैं। बिजनेस स्टडीज़ में फेयोल के 14 प्रिंसिपल्स जब मैंने पढ़ाया था प्रिंसिपल्स ऑफ मैनेजमेंट में, तब मैंने आपको एक निमोनिक सिखाया था कि इससे आप 14 प्रिंसिपल्स के नाम को बड़ी आसानी से याद रख सकते हो। तो जहां पर नॉर्मली याद रखना मुश्किल हो जाता है वहां पर आप निमोनिक्स यूज़ कर सकते हो, ठीक है।
ये हो गया। इसके बाद है ऑडियो रिकॉर्डिंग टेक्निक। देखो ये टेक्निक जो है ना बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है। अब आप सभी के पास आज के दिन में एक स्मार्टफोन तो है ही, ठीक है, स्मार्टफोन है या Laptop है मान लो, या टैबलेट है, कुछ भी है, ऑनलाइन क्लासेस देख रहे हो आप। तो जब भी आप किसी चीज़ को पढ़ो तो उसको दोहराते हुए पढ़ो, या किसी टॉपिक को पढ़ लिया तो उसके बाद उसको एक बार आप अपने आप में दोहराओ, और दोहराते समय क्या करो ना, उस जो आप बोल रहे हो ना उस टॉपिक के बारे में जो भी आपने पढ़ा है उसको आप ऑडियो रिकॉर्ड कर लो अपने फ़ोन में, ठीक है, ताकि बाद में आप उसको हेडफोन लगा के सुन सको। अब ये ऑडियो रिकॉर्डिंग की टेक्निक इतनी इफेक्टिव है, मैं आपको एक एग्जांपल से समझाता हूँ कि आपके घर में दादी नानी या दादाजी हैं, आपके नाना जी हैं, ये लोग जो हैं ये सुबह सुबह उठ के जब पूजा करते हैं तो या तो हनुमान चालीसा पढ़ते हैं या कोई भी लोग जो मंत्र पढ़ते हैं, ये चीज़ें जो है आप सुनते ही, जैसे ही आप सुनोगे, सुनते ही आपको ना हर रोज़ आप सुबह ये चीज़ सुन रहे हो, हर रोज़ सुन रहे हो, तो आपको दिमाग में बिल्कुल रट जाती है, याद हो जाती है। किसी गाने का लिरिक्स, आप जो गाना सुनते हो, क्या आपने उस गाने का लिरिक्स किसी पेपर में लिख के रटा है? नहीं ना, लेकिन बार बार सुनते सुनते आपको वो गाना जो है याद हो जाता है, उसके लिरिक्स जो है ना, आप गाना शुरू करो बिल्कुल गंगा के पानी की तरह, नदी की पानी की धारा की तरह निकलता रहेगा पूरा लिरिक्स। तो फिर आप जो टॉपिक पढ़ रहे हो उसको भी ऑडियो रिकॉर्ड कर लो। अरे भाई अगर आपको नॉर्मल ऑडियो रिकॉर्ड करना बोर लगता है ना, तो उसको एक गाने के फॉर्म में एक ट्यून के साथ रिकॉर्ड कर लो ना, थोड़ा सा उसमें मसाला डाल दो, थोड़ा गाने का ट्यून डाल दो और उस हिसाब से आप उसको रिकॉर्ड कर लो। और बाद में क्या काम करना है, ज़्यादा मेहनत नहीं करनी है, बस किसी भी अपने फ्री टाइम में रिवाइज करने के लिए हेडफोन्स लगाने हैं और वो रिकॉर्डिंग चला देनी है। और सारे रिकॉर्डिंग्स को प्रॉपरली आप अपने फ़ोन में नाम दे देना कि कौन सी टॉपिक की रिकॉर्डिंग थी, ठीक है। तो ऑडियो रिकॉर्डिंग टेक्निक एक बहुत ही ज़बरदस्त टेक्निक है जो बहुत ज़्यादा काम आती है, क्योंकि जब आप सुन रहे होते हो तो सुनते सुनते चीज़ें हमको याद हो जाती हैं, जैसे हमको गाने याद हो जाते हैं, जैसे हमको हनुमान चालीसा याद हो जाती है, ठीक है। तो हनुमान चालीसा अगर कोई सुनते सुनते याद कर ले तो ये सब टॉपिक्स, ये theory subjects, ये सब क्या है, ये तो पानी है। अब देखो ये चौथा टेक्निक भी बहुत इंपॉर्टेंट है और ये कब काम आता है, जब आप ग्रुप स्टडी कर रहे होते हो ना, तो ये टेक्निक जो है बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है और बहुत ज़्यादा काम भी करता है। हम लोग जब अपने स्टूडेंट लाइफ की बात करें तो हम लोग मेस में रहते थे और मेस में क्या होता है कि चार पांच लड़के एक साथ में रहते थे, साथ पढ़ाई करते थे, अपना खर्चा वर्चा शेयर कर लेते थे। तो उस समय हम क्या करते थे, टेक्निक हम क्या करते थे, अपने किसी दोस्त को पकड़ते थे, हमने जो टॉपिक पढ़ा वो हम उसको समझाते थे और उसको बोलते थे कि मैं ये चैप्टर पढ़ लेता हूँ, तू अगला चैप्टर पढ़, तू वो चैप्टर मेरे को समझा देना, मैं ये चैप्टर तुमको समझा दूंगा। तो उससे क्या होता था कि हम पढ़ते भी हैं, साथ में उसको एक्सप्लेन भी जब करते हैं, तो जब हम उसको एक्सप्लेन कर रहे होते हैं ना, तो वही चीज़ हमारे दिमाग में भी रजिस्टर हो रही होती है, ठीक है। तो उससे क्या होता है कि चीज़ जो है ना वो हमारे दिमाग में और ज़्यादा अच्छे से बैठती है।
ओके, अगर मान लो आपके पास कोई फ्रेंड अभी नहीं है, लॉकडाउन का समय है, आप घर पे बंद हो, तो आप कोई तकिया रख लो अपने सामने, तकिया रख लो या कोई खिलौना रख लो, टेडी बियर रख लो, और आप उसी को समझाओ। ऐसा प्रिटेंड करो कि वो आपका फ्रेंड है और आप उसी को समझाओ, ठीक है। और आप क्या कर सकते हो ना, ऑडियो रिकॉर्डिंग वाली जो टेक्निक मैंने आपको बताई, आप उसको एक टेक्निक के साथ मिक्स कर सकते हो। जब आप अपने फ्रेंड को समझा रहे हो या किसी तकिए को सामने रख के समझा रहे हो या छोटे भाई बहन किसी को समझा रहे हो, तो उस समय आप क्या करो, उसी समय उसकी रिकॉर्डिंग भी कर लो, तो फिर अलग से आपको रिकॉर्ड नहीं करना पड़ेगा। और वो जो आपने उसको एक्सप्लेन किया, उसकी जो ऑडियो रिकॉर्डिंग आपके पास सेव्ड रहेगी, कभी भी आपको फट से रिवाइज करना है तो वो मैप जो मैंने आपको बनाने के लिए बोला था, उस मैप को कॉपी में खोल लो और साथ में ये ऑडियो रिकॉर्डिंग चला लो, आपको सारी चीज़ें बिल्कुल पानी की तरह आँख के सामने जो है पूरा चैप्टर जो है, टॉपिक जो है आपको दिखने लगेगा। तो उस केस में ना आपकी रिविजन इतनी सॉलिड होगी कि अगले दिन एग्जाम में जाके, अगर एग्जाम से पहले दिन आप कर रहे हो तो आप तो बिल्कुल वहाँ पर धो ही दोगे सबको। ओके, तो ये टेक्निक जो है मेरी पर्सनल यूज़ की हुई टेक्निक है, बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव है, बिल्कुल फाड़ू टेक्निक है, एकदम फाड़ दोगे अगर आप इसको यूज़ करोगे तो। उसके बाद देखो स्मार्ट कैटेगराइजेशन ऑफ पॉइंट्स, ये मेरा बनाया हुआ टेक्निक है और इसके बारे में ध्यान से सुनना, ठीक है, ये आपको कोई नहीं बताएगा। कभी-कभी क्या होता है कि जब कोई टॉपिक हम थ्योरी में पढ़ते हैं, जैसे मैनेजमेंट पढ़ मान लो, ठीक है, मैनेजमेंट में आपको क्या पढ़ना पड़ेगा, features of management, advantages of management, objectives of management, functions of management, disadvantages of management, इतने सारी चीज़ें आपको पढ़नी पड़ेंगी मान लो। अब आप जब ये पॉइंट्स पढ़ोगे ना, तो मान लो फीचर्स में 10 पॉइंट है, एडवांटेज में 10 पॉइंट है, डिसएडवांटेज में 10, ऐसे करके 40-50 पॉइंट्स बन जाते हैं। पर आप जब पढ़ोगे ध्यान से तब आप देखोगे कि जो फीचर्स में पॉइंट है ना, कुछ पॉइंट्स ऑब्जेक्टिव्स में कॉमन है, या फीचर्स में जो पॉइंट है कुछ पॉइंट्स आपके एडवांटेजेस में कॉमन है, कुछ पॉइंट्स फंक्शन और एडवांटेजेस में कॉमन है, ठीक है। तो आप देखोगे हेडिंग्स अलग-अलग हैं, बुक्स में अलग-अलग हेडिंग्स में लिखी हुई है, लेकिन एक ही बात बार-बार दोहराई जा रही है, ठीक है। हर बात को नहीं दोहराया जाता, पर कुछ पॉइंट्स ऐसे होते हैं जो कॉमन होते हैं और उनको बार-बार दोहराया जाता है। कभी फीचर्स में भी दिख जाएंगे, कभी एडवांटेजेस में भी, कभी फंक्शंस में भी। तो आप एक काम करो ना, आप अलग-अलग लिस्ट मत बनाओ, फीचर्स की, एडवांटेजेस की, डिसएडवांटेजेस की अलग-अलग लिस्ट मत बनाओ। आप अपनी एक स्मार्ट लिस्ट बना लो, एक मैनेजमेंट से रिलेटेड बुलेट पॉइंट्स बना लो और उसमें एक-एक करके सारे आइटम्स लिखते जाओ, ठीक है। तो मान लो आपने 25 आइटम्स की लिस्ट बनाई, तो आपको 50 आइटम्स को अलग से रटना नहीं पड़ रहा है, आप 25 आइटम्स की लिस्ट बना लोगे और उन आइटम्स के बगल में जो आइटम उस टॉपिक का फीचर है, आप बगल में एक एफ लिख के एक राउंड कर दो। जो आइटम उस फीचर के साथ एक एडवांटेज भी है तो आप एफ और ए दोनों लिख दो उसके बगल में, तो आपको याद रहेगा कि ये जो 25 पॉइंट्स के स्मार्ट लिस्ट है इसमें कौन-कौन से फीचर्स भी हैं, एडवांटेजेस भी हैं, फंक्शंस में भी आप उसको लिख सकते हो, कौन सा पॉइंट उसका डिसएडवांटेज है, ठीक है। तो ये सारी बातें जो है आप उसको एक स्मार्ट लिस्ट की तरह अगर अरेंज कर लोगे तो फिर आपको सारे हेड्स अलग-अलग से याद रखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और आप मेरे से पूरा अग्री करोगे, अगर आप अग्री करते हो तो आप कमेंट्स में बताना कि ऐसे कॉमन पॉइंट्स आपको देखने को मिलते हैं, ठीक है।
तो ये टोटली मेरा डेवलप किया हुआ टेक्निक था। मैं अपने स्टूडेंट के टाइम में ना परेशान हो गया था यार कि बिजनेस स्टडीज़ पढ़ते समय इतने सारे अलग अलग पॉइंट्स, अलग अलग हेड्स में और सब में एक ही बातें लिखी हुई हैं, तो उससे अच्छा मैं खुद का अपना एक लिस्ट बना लेता हूँ, मैं उसके हिसाब से जो है काम करूँगा। ओके, ये हो गया स्मार्ट कैटेगराइजेशन। इसके बाद देखो रिविजन, सबसे इंपॉर्टेंट, सबसे ज़्यादा क्या कहते हैं महत्वपूर्ण चीज़ जो है आपको रिटेंशन के लिए, माने चीज़ों को याद रखने के लिए रिवीजन। इसका कोई इलाज नहीं है, इसका कोई तोड़ नहीं है। रिवीजन अगर आप नहीं करोगे तो चाहे आप कुछ भी कर लो, कितना भी उछल लो, कोई फायदा नहीं होने वाला। लेकिन रिवीजन भी जो करनी है ना, उसको एक टेक्निक से करनी है, ठीक है। एक टाइमलाइन फॉलो करके अगर आप रिवाइज करोगे तो आपको चीज़ें जो है ज़्यादा अच्छे से दिमाग में बैठ जाएंगी और आप लंबे समय तक याद कर सकोगे। तो रिटेंशन का, रिवीजन करने का हमारा मेन ऑब्जेक्टिव क्या है कि चीज़ें हमको लंबे टाइम तक याद रहें। ओके, तो रिवीजन कैसे करना है, देखो जो चीज़ आपने आज पढ़ी सबसे पहले आप उसको अगले दिन एक बार रिवाइज करो, ठीक है। वो रिवीजन आप लिख के कर सकते हो, ऑडियो रिकॉर्डिंग सुन के कर सकते हो, किसी को एक्सप्लेन करके कर सकते हो। वो तरीका आपको अपनाना है, कैसे करना है, आप अगले दिन एक बार रिवाइज करो। उसके बाद एक रिवीजन करो आप सेवेंथ डे, सातवें दिन एक बार रिवाइज करो, और एक रिवीजन करो आप ट्वेंटी फर्स्ट डे। अगर 21 दिनों के अंदर आपने 3 बार रिवाइज कर लिया ना, तो कसम से बोलता हूं कि आप एकदम एग्जाम के पहले दिन भी अगर थोड़ा सा भी देख लोगे ना, तो आपको पूरी बातें जो है एकदम पानी की तरह याद आ जाएंगी, ठीक है। सब कुछ आपको आंख के सामने दिखने लगेगा। तो ये रिवीजन की स्ट्रैटेजी बहुत ज़्यादा काम आती है, ठीक है। लेकिन ये जो नेक्स्ट डे, सेवेंथ डे और ट्वेंटी फर्स्ट डे का है, ये आपको बिना भूले फॉलो करना है। अगर आपने फॉलो नहीं किया तो फिर आपका कोई फायदा इससे नहीं होगा। और देखो लास्ट और एक तरीका जो है जिसको हम अवॉइड नहीं कर सकते वो है रट्टा, यानी कि मेमोराइज करना, याद कर लेना। अब कभी-कभी कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो हमको रट्टा मारना ही पड़ता है। मान लो कि आप अपने आंसर को सुंदर दिखाने के लिए आप क्या करना चाहते हो कि किसी ऑथर का लिखा हुआ एक डेफिनेशन या बताया हुआ एक डेफिनेशन आप कोट करना चाहते हो आंसर में, तो उस समय आपको क्या करना पड़ेगा, वर्ड बाय वर्ड याद ही करना पड़ेगा। तो हर जगह पर रटो मत, ऐसा ज़रूरी नहीं है कि आप हर कुछ ही रट लो। समझना ज़रूरी है, रिवाइज करना, पढ़ना ज़रूरी है। रट्टा मारना कभी-कभी ज़रूरी हो जाता है, कभी-कभी आप रट्टा मारने को अवॉइड नहीं कर सकते, ठीक है। जब आप फ्यूचर में लॉ वगैरह पढ़ोगे ना थ्योरी में, तब आपको क्या करना पड़ेगा, रट्टा कुछ कुछ जगह पर मारना ही पड़ेगा। तो कुछ लोग बोलते हैं कि रट्टा तो बेवकूफ़ लोग मारते हैं जिनको समझ में नहीं आता है। ऐसा नहीं है, रट्टा मारना हर किसी के लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है किसी ना किसी लेवल पे। तो जब ज़रूरी है तो कुछ चीज़ों को रट्टा भी मारना पड़ेगा, ओके। रट्टा मारने के लिए आप वो ऑडियो रिकॉर्डिंग वाली टेक्निक यूज़ कर सकते हो। एक बार आप क्या कहते हैं कि उसको पढ़ो और पढ़ते समय आप ऑडियो रिकॉर्डिंग ऑन कर लो, बाकी टाइम में आप उसको सुनते रहो तो आपको चीज़ें जो हैं वो रटा जाएंगी, दिमाग में याद हो जाएंगी, ओके। ये हो गया रिटेंशन की बात। अब आते फाइनल बात, अंडरस्टैंड कर लिया, अच्छे से रिवाइज कर लिया, चीज़ें हमको दिमाग में याद है, अब एग्जाम में जाके लिखें कैसे। तो देखो एग्जाम में जाके आप पहली बार अगर लिखोगे ना तो कलम टूट जाएगी, पर आप एक वर्ड नहीं लिख पाओगे। तो राइटिंग स्किल भी एक अलग से स्किल है, ये एक आर्ट है। बहुत लोगों को बहुत चीज़ें पता होती है, पर पेपर पे लिखने बोलो जीरो, कुछ नहीं लिख पाते हैं। मुंह से पूछो बहुत कुछ बोल देंगे, पेपर पे लिखने बोलो अच्छे से सजा के नहीं लिख पाएंगे। और आजकल तो आपको पता है कि रटा रटाया लिखने का ज़माना भी नहीं रहा। हमको क्या करना पड़ता है, केस स्टडीज़ में आंसर्स को सजा के लिखना पड़ता है। तो राइटिंग के लिए क्या है कि आपको लैंग्वेज के ऊपर कमांड होनी ज़रूरी है। जिस भी लैंग्वेज में आप आंसर लिखेंगे उस पर आपका कमांड होना ज़रूरी है। ओके, और जो है वोकेबुलरी आपको थोड़ी सी स्ट्रांग करनी पड़ेगी। वोकेबुलरी मतलब जो आ, क्या कहते हैं वर्ड्स जो हैं, जब भी आप बुक्स में कोई भी टॉपिक पढ़ते हो तो कोई कठिन वर्ड अगर आपको मिलता है उसी समय उसको अंडरलाइन करो, इंटरनेट पे जाओ या डिक्शनरी खोल लो, उसका मतलब निकालो और वहाँ पर लिख लो। तो ज़्यादा से ज़्यादा वर्ड्स का मतलब जो है ना आपको नेट पे मिल जाती है। तो कठिन वर्ड्स का मतलब जो है सीख लो और उनको अपने आंसर्स में यूज़ करने की कोशिश करो। बस यही सिंपल सी बात है। और दूसरी क्या चीज़ है, प्रैक्टिस। अगर आप लिखने की प्रैक्टिस नहीं करोगे, देखो पढ़ हम लोग लेते हैं बुक से, रिवाइज कर लेते हैं, सब कुछ कर लेते हैं, बार बार पढ़ लेते हैं, लेकिन बार बार लिखने की प्रैक्टिस नहीं करते हैं और यहीं पर हम मार खा जाते हैं। क्योंकि एग्जाम में जाके ना आपको पढ़ा हुआ मुंह से सुनाना तो है नहीं, लिखना है। तो लिखने की प्रैक्टिस अगर करोगे तो क्या होगा, आप टाइम पे अपना पेपर कंप्लीट कर पाओगे, क्योंकि लिखने की आपकी हैबिट रहेगी, हैंड राइटिंग भी आपकी स्पीड हो जाएगी और थोड़ी सी इंप्रूव होगी। तो ये सब फायदे आपको मिलेंगे, ठीक है। तो ज़्यादा से ज़्यादा लिखो। और आप किसको रेफर कर सकते हो, पास्ट एग्जामिनेशंस के सजेस्टेड आंसर। कोई अच्छी सी बुक ले लो और पास्ट एग्जामिनेशन के जो सजेस्टेड आंसर्स हैं उसको रेफर कर लो। उससे क्या होगा, उससे ये होगा कि आपको तरीका पता चल जाएगा कि एग्जाम्स में कैसे आंसर्स लिखे जाते हैं, और उनको प्रैक्टिस करो बार बार, तो आपकी भी आंसर राइटिंग स्किल जो है वो डेवलप हो जाएगी। बस इतनी सी बात है और कुछ नहीं है, ठीक है। तो सारी चीज़ें जो हैं, अंडरस्टैंडिंग, रिटेंशन और राइटिंग, तीनों चीज़ें मैंने आपके साथ डिस्कस कर ली। आशा करता हूं कि आपको कुछ ना कुछ तो सीखने को मिला होगा इस लेक्चर से। इस लेक्चर को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपको ये लेक्चर पसंद आया तो इसको कृपया लाइक करें, नीचे कमेंट करके बताएं कि आपको कैसा लगा, वीडियो को शेयर करें और चैनल को Subscribe करना ना भूलें, क्योंकि जैसा कि मैंने बताया कि बिजनेस स्टडीज़ के सारा कंटेंट जो है वो आपको हमारे चैनल में मिल जाएगा। तो ठीक है, इसी के साथ आपके साथ विदा लेता हूं। आप देख रहे हैं the commerce tutor. आपका दिन शुभ हो।